Hello and welcome guys, मैं हूं तस्खीर। इस वीडियो में मैं रिएक्ट करने वाला हूं इमरान रियाज खान को। सभी जानते होंगे, दी फेमस एंकर, निडर एंकर जो हैं वो पाकिस्तान के। सो उनके बारे में हम देखने वाले हैं seven amazing facts about richest. Richest लगा हुआ है भाई इनके नाम के आगे। एंकर इमरान रियाज खान के कुछ बायोग्राफी और फैक्ट्स देखेंगे हम, कैसे कैसे क्या है। अमेजिंग फैक्ट्स देखेंगे, क्या अमेज करते हैं मुझे वो फैक्ट्स या नहीं, वो तो आ, सुनने के बाद पता चलेगा। बाकी बात बाद में करते हैं, स्टार्ट करते हैं। Let's start the video now.
Seven amazing facts about Imran Riaz Khan. Imran Riaz Khan के बारे में सात दिलचस्प हकाइक।
Hmm
आपको टक्कर के लोग मिले हैं। दोस्तों, पाकिस्तान की फ़ज़ाओं में गूंजता ये मशहूर जुमला दबंग एंकर और सहाफ़ी इमरान रियाज खान ने एक तकरीब के दौरान बोला और आज हर नौजवान लड़का और लड़की इसे इस्तेमाल कर रहा है।
ये बोला है उन्होंने, टक्कर के लोग मिले हैं,
माहाना करोड़ों रुपया कमाने वाला ये शख्स इन चंद एंकर्स में शामिल है जिनकी जान को सच बोलने और अवाम को हकाइक बताने की वजह से लाइव थ्रेट्स का सामना करना पड़ रहा है और मजबूरन बॉडीगार्ड्स भी रखना पड़ गए हैं।
महीना करोड़ों रुपए।
शहीद अरशद शरीफ के इंतहाई करीबी दोस्त समझे जाने वाले इमरान रियाज खान का नाम इनके वालिदैन के बजाय एक लेडी डॉक्टर ने क्यों रखा था?
हम्म
इन्होंने लाखों रुपए की नौकरी छोड़कर सहाफत में कदम क्यों रखा?
आहा,
इनके सर की कीमत किसने लगा रखी है? इनके पास कितने घर और गाड़ियां और इनके वालिद ने इनको कौन सी स्पेशल हंटिंग कार तोहफे में कितने लाख रुपए में तैयार करके दी? ये सब फैक्ट्स आज की टॉक शो की इस जबरदस्त वीडियो में जरूर जानिए।
अजीब अजीब बात है भाई। ले डॉक्टर ने रखा नाम।
और अगर आपको हमारी ये जबरदस्त वीडियोस पसंद आ रही हैं तो अभी आज की वीडियो को एक लाइक देकर हमारी हौसला अफजाई जरूर करें।
इंटरेस्टिंग फैक्ट्स होंगे कुछ, बताओ।
Fact number one, birth place and name. दोस्तों, इमरान रियाज खान सबसे खुशी और जश्न वाले दिन पैदा हुए, यानी कि चौदह अगस्त के दिन उन्नीस सौ पचहत्तर में, जब पूरा पाकिस्तान आजादी का जश्न मना रहा था।
ओ my God,
इनके वालिद मोहम्मद रियाज खान का ताल्लुक फैसलाबाद से है और बहुत से लोग ये समझते हैं कि इमरान रियाज भी फैसलाबाद में ही पैदा हुए होंगे, जबकि दिलचस्प बात यह है कि ये शहर कायद यानी कि कराची के अस्पताल में पैदा हुए। लेकिन सबसे दिलचस्प बात यह है कि इनका नाम इनके वालिदैन के बजाय अस्पताल में मौजूद एक लेडी डॉक्टर ने रखा था और इनका नाम इमरान खान पाकिस्तान को वाहिद वर्ल्ड कप जितवाने वाले कप्तान और फॉर्मर पाकिस्तानी प्रेसिडेंट इमरान खान नियाजी के नाम से ही रखा गया, क्योंकि वो लेडी डॉक्टर को इमरान खान बहुत पसंद थे।
हाँ हाँ, क्यों?
वैसे इमरान खान की क्रिकेट में कामयाबी और शौकत खान जैसे बेहतरीन कामों की वजह से आज भी बहुत से वालिदैन अपने बच्चों का नाम इमरान रख रहे हैं।
लो जी।
Fact number two, education and starting of journalism.
hmm
दोस्तों, इमरान रियाज खान ने अपनी इब्तदाई तालीम फैसलाबाद के ही एक स्कूल से हासिल की और फिर ये आला तालीम के लिए लाहौर आ गए। ग्रेजुएट करने के बाद ये एक मल्टी नेशनल कंपनी में एक अच्छी जॉब करने लगे, लेकिन इनकी बेचैन रूह इनको कुछ बड़ा करने पर उकसाती रहती थी। अपने एक इंटरव्यू में इमरान रियाज ने बताया कि एक दिन वो अपने घर के पास एक क्रिकेट के ग्राउंड में दोस्तों के साथ बैठे थे और सोच रहे थे कि मैं ये क्या कर रहा हूँ, मैं ऐसे जिंदगी नहीं गुजार सकता, मुझे सहाफत करनी चाहिए और कुछ ऐसा करना चाहिए कि मेरी जिंदगी और मेरी मौत से भी दुनिया वालों को कोई फर्क पड़े। लिहाजा इन्होंने अपनी जॉब छोड़ दी और आधे पैसों से भी कम तनख्वाह में दो हज़ार छह में एक इदारा ज्वाइन कर लिया। जब एक्सप्रेस न्यूज लॉन्च हुआ और लोगों के इंटरव्यू किए गए तो उस वक्त इन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा कि मैं अपनी जॉब में इन इलाकों में भी जाऊंगा जहां दूसरे सहाफी जाते हुए डरते हैं, और यूं ये अपने दबंग अंदाज और बहादुरी की वजह से दो हज़ार सात में एक्सप्रेस न्यूज के एंकर बन गए।
हम्म करते हैं। वाह जी वाह।
दिलचस्प बात यह है कि एंकर बनने के बाद इमरान रियाज खान ने पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से मैस कम्युनिकेशन की डिग्री भी हासिल की और आज ये अपनी मेहनत से इस मुकाम तक पहुंच चुके हैं कि बी बी सी न्यूज और अल जजीरा इंग्लिश जैसे बड़े चैनल्स भी इनको इनके तज्जिए के लिए इनवाइट करते हैं। Fact number three, travelling and hunting.
hmm.
दोस्तों, इमरान रियाज खान को सहाफत के साथ साथ इस्लामी बुक्स पढ़ने और इस्लामिक पर्सनैलिटीज के बारे में जानने का बहुत शौक है और ये इन पर तहकीक करते रहते हैं। लेकिन इसके साथ ही इनको ट्रैवलिंग यानी कि घूमने फिरने और हंटिंग यानी कि शिकार का बहुत शौक है और ये अपने इंतहाई करीब दोस्तों के साथ पाकिस्तान के मुख्तलिफ जंगलों में शिकार करने जाते हैं।
शिकार का शौक है।
ये चोलिस्तान के सहराओं में और पहाड़ी इलाकों के जंगलात में कई कई दिन तक शिकार की तलाश में लगे रहते हैं और इनको एक कामयाब शिकारी माना भी जाता है।
वाह जी वाह। शिकार पर हाँ जाते हैं।
इनके इसी शौक को देखते हुए इनके वालिद ने इन्हें एक स्पेशल हंटिंग कार यानी कि शिकार करने वाली गाड़ी तैयार करा के तोहफे में दी थी। ये हंटिंग कार कम है और एक लग्जरियस मिनी हाउस ज्यादा लगती है जिसमें दुनिया जहान के लवाजमात मौजूद हैं।
हम्म।
इस छोटी सी कार में एक किचन मौजूद है, वॉशरूम मौजूद है, फ्रिज है, एल सी डी स्क्रीन मौजूद है, सोफा और बेड भी लगा हुआ है और कपड़ों के लिए अलमारियां भी शामिल हैं।
वाह।
इनके वालिद ने अपने एक दोस्त के साथ मिलकर एक साल के अरसे में इसे खुद मुकम्मल किया और इस स्पेशल कार पर तीन मिलियन यानी कि तीस लाख रुपए से भी ज्यादा खर्चा आया।
वैनिटी वैन टाइप है ये पूरी।
वैसे इनके वालिद की तरफ से बनाए गए इस शानदार तोहफे के लिए एक लाइक जरूर बनता है।
<laughs>
Fact number four, who force him to make YouTube channel.
बढ़िया बनाया है।
इन्हें यूट्यूब चैनल बनाने की जरूरत क्यों पड़ी?
हाँ।
दोस्तों, इमरान रियाज खान मुख्तलिफ मीडिया हाउसेज में पिछले सोलह साल से काम कर रहे हैं और आजकल ये बोल न्यूज पर अपने दबंग तज्जिए देते हैं, लेकिन किसी भी टेलीविजन चैनल से ज्यादा इनके यूट्यूब चैनल पर दिए गए सच्चे और कड़वे तज्जिए पसंद किए जाते हैं क्योंकि यहाँ इन पर किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं है और पिछले कुछ अरसे से ये ऐसा सच बोल रहे हैं कि ऑपरेशन रजीम चेंज के मुजरिमों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहे और यही वजह है कि बदनाम ज़माना डर्टी हैरी ने इनके सर की कीमत भी लगा रखी है और ये इंकशाफ मेजर रिटायर्ड आदिल राजा ने अपने एक ट्वीट में किया था और इमरान रियाज को मोहतात रहने का भी कहा था, लेकिन ये अपने चैनल पर सच बोलने से नहीं रुके और इनको यूट्यूब पर आने का मशवरा इनके दोस्त ने इस वक्त दिया जब पाकिस्तान के मीडिया ने मौलाना तारिक जमील पर पाबंदी लगा दी थी, क्योंकि मौलाना तारिक जमील ने मीडिया वालों को झूठा और ब्लैकमेलर कहा था।
कैसे बना? हम्म। हम्म। अच्छा।
इमरान रियाज ने अपनी पहली ही वीडियो में मौलाना तारिक जमील की हमायत की और इनके साथ खड़े होकर मीडिया की मुनाफिकत को बेनकाब भी किया। Fact number five, how rich is Imran Riaz Khan.
बहुत बढ़िया।
Imran Riaz Khan कितने अमीर हैं?
हाँ।
दोस्तों, पूरे पाकिस्तान में इमरान रियाज खान वाहिद एंकर हैं जिनकी व्यूअरशिप और रेटिंग सबसे ज्यादा है। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक ये अपने मीडिया चैनल से माहाना पांच मिलियन यानी कि पचास लाख रुपया चार्ज करते हैं, जबकि अपने यूट्यूब चैनल और दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के साथ अपने प्रॉपर्टी के कारोबार को मिलाकर माहाना दो करोड़ रुपए तक कमा लेते हैं।
सबसे ज़्यादा है। महीने।
आज इनके पास लाहौर, इस्लामाबाद में बड़े बड़े घर मौजूद हैं और इनके पास स्पेशल हंटिंग कार के अलावा तीन लग्जरी गाड़ियां भी मौजूद हैं, जिनमें से एक बुलेट प्रूफ कार भी मौजूद है। इसके अलावा इनको मिलने वाली धमकियों की वजह से इन्हें पर्सनल बॉडी गार्ड भी रखना पड़ गए हैं, जबकि इनकी फैमिली को भी बाकायदा धमकियां मिल रही हैं।
ढाई तीन करोड़।
लेकिन शहीद अरशद शरीफ की तरह इन्होंने भी करप्ट अनासिर और मुल्क पर डाकुओं को मुसल्लत करने वाले अनासिर के खिलाफ ऐलान जहाद कर रखा है। ये कहते हैं कि खाल उतारना चाहते हो तो उतार दो, मारना चाहते हो तो मार दो, लेकिन जुबान बंद नहीं होगी, जुबान नहीं बिकेगी। सच बोलेंगे, मजाहमत करेंगे, क्योंकि तुम्हें पहली बार टक्कर के लोग मिले हैं।
हम्म
Fact number six, why he favours Imran Khan.
लोग मिले हैं।
Imran Riaz Khan, सियासतदान इमरान खान को इतना फेवर क्यों करते हैं?
हाँ।
दोस्तों, इमरान रियाज खान पर यह इल्जाम लगाया जाता है कि ये एक सहाफ़ी कम और तहरीक इंसाफ के कारकुन ज्यादा लगते हैं। जब इनसे इस बारे में पूछा गया तो इन्होंने बताया कि मैं पाकिस्तान के साबिक कप्तान और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की हमायत इसलिए करता हूँ क्योंकि इस शख्स ने कौम को शौकत खानम जैसा गरीबों के लिए इदारा बना के दिया, वो ईमानदार भी है और सालों से यहाँ के लोगों का खून चूसने वाले लुटेरों के खिलाफ मजाहमत कर रहा है, इनको टक्कर दे रहा है, इसलिए ऐसे शख्स का साथ देना बहुत ही जरूरी है।
हम्म
इन्होंने मज़ीद बताया कि एक दिन मैं इमरान खान के साथ इंटरव्यू करके वापस घर पहुंचा तो मेरे वालिद मुझसे नाराज हो गए कि तुम इमरान खान से उसकी दौलत और उसकी ज़ाती ज़िंदगी के बारे में सवालात कर लेते हो, क्या तुम ऐसा दूसरे सियासतदानों के साथ नहीं कर सकते?
किसी वजह से।
क्या तुम कभी नवाज शरीफ और जरदारी से भी ऐसे ही चुभते हुए सवालात पूछने की जुर्रत कर सकते हो? जब मैंने इस बारे में सोचा तो अपने वालिद की बात से इत्तफाक किया और इरादा कर लिया कि अब से किसी से ना तो डरना है और ना ही डाकुओं के आगे झुकना है, बल्कि इमरान खान का साथ देना है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इनके गलत फैसलों और इनकी जमात के दूसरे लोगों की करप्शन पर मैं पर्दा डाल दूं। Fact number seven, Imran Riaz as a human being.
hmm
दोस्तों, इमरान रियाज खान दूसरे अमीर तरीन एंकर्स की तरह सिर्फ टाई और सूट में बैठकर तज्जिए नहीं करते, बल्कि अमली तौर पर गरीबों और गरीब आदमी की मदद करने की कोशिश भी करते हैं। साल दो हज़ार दस में आने वाले सैलाब और इसके अलावा दो हज़ार चौदह में आने वाले I D P के क्राइसिस और अब दो हज़ार बाईस में आने वाले सैलाब में अमली तौर पर इन्होंने लोगों की मदद की है और अब भी इनकी टीम दिन रात सिंध और बलोचिस्तान के सैलाब ज़दा इलाकों में बेघर लोगों के लिए घर बनाकर दे रही है।
हाँ, फ्लड्स में भी काफ़ी वो करा है काम इन्होंने, काम कर रहे हैं।
पहले राशन के कई ट्रक भेजे और अब घरों की तामीर इनके नरम दिल होने का सबूत है। इनकी ईमानदारी और उनके कड़वे सच की वजह से जब सैलाब ज़दगान के लिए आम लोगों से मदद की अपील की गई तो हजारों की तादाद में लोगों ने इनकी आवाज पर लब्बैक कहा और फैमिलीज ने इनके कैंप में आकर इमदादी सामान जमा करवाया। अपनी और अपने खानदान की जिंदगियां खतरे में डालने वाले इस बहादुर निडर सहाफ़ी को सलाम है, जो कि हक और सच की खातिर जेल भी जा चुका है और अरशद शरीफ शहीद की तरह दर्जनों जाली मुकदमे भी भुगत रहा है, लेकिन झुकने के लिए तैयार नहीं है।
हम्म
अगर आप भी इमरान रियाज खान की सच्चाई और दबंग अंदाज को पसंद करते हैं तो comment सेक्शन में we salute Imran Riaz Khan जरूर लिखें। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि वो इस बहादुर शख्स और इसके खानदान की हिफाजत फरमाए और इसे सच की राह में साबित कदम रखे, आमीन।
तगड़े शख्स हैं भाई।
दोस्तों, अगर आज की वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करके फेसबुक और व्हाट्सएप।
इंटरेस्टिंग चाहिए वीडियो। काफ़ी कुछ जानने को मिला, बहुत इंटरेस्टिंग भी थे कि उनका नाम एक लेडी डॉक्टर ने रखा और वो पैदा कराची में हुए, रहते कहीं और थे उनके फादर, और उनके फादर ने उनके लिए एक वैनिटी वैन बना कर दी है भाई, लग्जरी, जिसके अंदर सब कुछ है। और आ, उन्होंने मदद की सबकी। आ, कमाते कितना है, ढाई तीन करोड़ रुपए महीना कमाते हैं, सबसे ज़्यादा रिचेस्ट एंकर हैं वो, रिचेस्ट एंकर पाकिस्तान के। बहुत कुछ, मतलब हंटिंग वंटिंग का भी इनका उनको शौक़ है और काफ़ी कुछ इस वीडियो के अंदर हमने जाना। और कुछ अगर गलत हो इसके अंदर तो आप comment सेक्शन में करेक्शन कर सकते हैं। बाकी काफ़ी सही वाला बंदा है भाई, इतना पैसा है इसके पास, सब कुछ है। ये और ज़्यादा कमाई कर सकते थे अगर चाहते तो, क्योंकि जब डेयरिंग हैं अभी, जब इनका नाम हो गया तब बिक सकते थे कि कोई मुझे ख़रीद लो, मैं अपनी सच्चाई को साइड में रखता हूँ, मुझे ढाई करोड़ रुपए मिल रहे हैं अभी, तो मैं आठ दस करोड़ रुपए महीना कमाना चाहता हूँ, तो बिक सकते थे कभी भी, कैसे भी बिक सकते थे। लेकिन नहीं, बंदा झुका नहीं, बॉडीगार्ड रखे और धमकियाँ मिली और इनके जो सर है उसकी बोली भी लगी हुई है। तो बहुत खौफनाक चीज़ें भी हैं इनके इर्द गिर्द, लेकिन नहीं, ये इनको सपोर्ट है, पब्लिक इन पर ट्रस्ट करती है। इमरान खान को सपोर्ट करने का रीज़न भी हमने इसके अंदर देखा कि एक तरफा बात तो ये नहीं करते हैं। मैंने भी देखी है बहुत सारी वीडियोज़, रिएक्शन किया है मैंने इनकी वीडियोज़ पर, तो काफ़ी सही बंदा लगता है। फिलहाल इस वीडियो को एंड करते हैं, मज़ेदार वीडियो था, I hope कि आपने एंजॉय किया होगा। सब्सक्राइब कर लेना, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।